सरकारी स्कूलों में गंदा खाना खाने से बच्चों के बिमार होने की खबरे तो कई बार आती रहती है लेकिन इस बार दिल्ली के मयूर विहार इलाके के एक सरकारी स्कूल में आयरन की गोली खाने से करीब 21 बच्चे बिमार हो गए स्कूल में बच्चों को आईरन की गोली दी गई थी जिसके बाद बच्चों को पेट में दर्द की शिकायत होने लगी तादाद बढ़ने पर बच्चों को नज़दी के अस्पताल ले जाया गया जहां पर उनका इलाज चल रहा है गटना के बाद स्कूल प्रशासन ने कुछ भी कहने से मना कर दिया हुंतास खान के साथ सुरेंदर सिंग की रिपोर्ट नवोधिया टाइम्स दिली